Welcome guys, कैसे हैं? आशा है अच्छे होंगे। साथियों, हमारी चल रही है JavaScript की सीरीज़ और इसमें हम सीख रहे हैं इवेंट्स के बारे में, जिसमें अभी तक आपने सीखा माउस इवेंट, कीबोर्ड इवेंट और विंडोज़ इवेंट। और विंडोज़ इवेंट में हमने सिर्फ ओपन और क्लोज का बताया था। आज हम बताएंगे विंडोज़ ऑनलोड इवेंट के बारे में, ये कैसे काम करता है और इसका यूज़ कहाँ होता है। तो इस वीडियो में तक बने रहेगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer Gyan Guruji चैनल। तो चलिए सीख लेते हैं। देखिए, विंडो ऑनलोड इवेंट बहुत ही मज़ेदार है, इसको समझना भी बिल्कुल आसान है, लेकिन अगर मैं डायरेक्ट आपको बताऊंगा तो आपकी समझ में नहीं आएगा। उसके लिए मैंने देखो एक छोटा सा पेज डिजाइन किया है, एक हेडिंग ली है, पैराग्राफ लिया है और एक बटन क्रिएट किया है। इसके लिए मैंने HTML file type की है। यहाँ पे आप देख सकते हैं HTML file है। इसमें मैंने तीन आईडी ली है, एक आईडी बॉडी, एक आईडी रैपर और एक आईडी कंटेंट के लिए मैंने यहाँ पे, ताकि इसको मैं आसानी से आपको समझा सकूँ। और CSS को मैंने हैंडल किया है यहाँ पे, ये मैंने CSS हैंडल किया है। आप यहाँ से देख के CSS को नोट कर सकते हैं। छोटा सा CSS लिखा है, छोटा सा HTML लिखा है और मैंने यहाँ पे लिंक किया है CSS को HTML के अंदर, जिसकी वजह से ये ऐसा पेज डिज़ाइन हो रहा है। अब मैं स्क्रिप्ट लिखता हूँ। स्क्रिप्ट भी मैं अलग से लिखूँगा, एक्सटर्नल स्क्रिप्ट लिखूँगा। यहाँ पे मैंने एक स्क्रिप्ट सेव की है स्क्रिप्ट डॉट जे एस के नाम से, और यहाँ पे हम लिखेंगे स्क्रिप्ट को। तो उधर मैं डिफाइन करने की बजाय अब मैं करता हूँ वेरिएबल को यहाँ पे डिफाइन। एक तो वेरिएबल ले लेता हूँ मैं बॉडी के नाम से, क्योंकि हमने एक बॉडी आईडी ली है और एक बटन लिया है। मेन हमारा इसी के ऊपर चलेगा। Body equal to document dot get element, और गेट एलिमेंट किस हिसाब से हम एलिमेंट लेंगे, हमने आईडी ली हुई है तो हम आईडी के हिसाब से एलिमेंट लेंगे। और यहाँ पे दे देता हूँ मैं, पहली तो आईडी हमारे पास है बॉडी, राइट, इसको यहीं पे हम क्लोज कर देंगे। एक वेरिएबल और ले लेते हैं, ये वेरिएबल है हमारा बटन का, button equal to same to same document dot get element by ID, और ये आईडी है बटन की, राइट, इसको भी मैं क्लोज कर देता हूँ। अब जो बटन हमने लिया है उस बटन पे हम क्लिक करेंगे तो क्या इफेक्ट पड़े, उसके लिए मैं कर देता हूँ button dot on click equal to, यहाँ पे कर देता हूँ मैं एक फंक्शन ले लेते हैं और फंक्शन को हम खाली छोड़ लेंगे, स्टार्ट करेंगे करली ब्रैकेट और इफ़ की स्टेटमेंट देते हैं कि यदि हम इस बटन पे क्लिक करें, इफ़ यदि body dot class name equal to black, यदि बॉडी का नाम ब्लैक है तब यहाँ पे देखो हमने बॉडी का नाम ब्लैक लिया है ना, एक तो हमने ब्लैक से लिया है, एक वाइट से लिया है, दो कलर हमने यूज़ करे हैं बॉडी के लिए भी और, और बटन के लिए भी। तो यदि body dot class name equal to black तब हमारा body dot class name equal to white, क्या कलर हो जाए इसका, वाइट हो जाए। क्लोज करेंगे और button dot class name equal to black. तो फिलहाल जो हमने लिखा है पोजीशन भी वही है, बॉडी हमारी वाइट है और जो बटन का कलर है वो है ब्लैक कलर है। तो ये कलर रहे, वरना हम कर देंगे यहाँ पे else body dot class name equal to, अब इसका उल्टा कर देंगे, क्लास नेम हमारा वाइट था, अब कर देंगे इस बार ब्लैक, क्लोज करेंगे और button dot class name equal to white. बस इसको भी क्लोज कर देते हैं और नीचे लास्ट में इसको भी हम क्लोज कर देते हैं, राइट। इसको भी सेव कर देते हैं JavaScript को भी, और इस JavaScript को अब हम इम्प्लीमेंट कर लेते हैं अपने HTML डॉक्यूमेंट्स में। अब यहाँ से हमारा काम शुरू होता है। देखो हमने आपको बताया था कि JAVA को हम हेड के अंदर भी लगा सकते हैं और बॉडी के अंदर भी लगा सकते हैं। हेड के अंदर क्या होता है, पहले स्क्रिप्ट रन होती है, उसके बाद पेज लोड होता है। और यदि बॉडी में लगाते हैं लास्ट में तो पहले हमारा वेब पेज लोड होगा, उसके बाद स्क्रिप्ट रन होगी। यदि आपने ये डिटेल नहीं जानी है तो हमारी JavaScript की सीरीज़ का वीडियो नंबर वन और टू ज़रूर देखें। हमारी HTML टैग तैयार है, हमारी CSS तैयार है, JAVA तैयार है। CSS को हमने पहले इम्प्लीमेंट कर दिया यहाँ पे। अब JAVA को करता हूँ मैं यहाँ बॉडी के अंदर इम्प्लीमेंट। यहाँ पे लास्ट में आएंगे और मैं करूँगा स्क्रिप्ट। जो हमने स्क्रिप्ट सेव करी है वो उसका नाम डाल देंगे एस आर सी। उस स्क्रिप्ट का नाम मैंने स्क्रिप्ट ही दिया है, डॉट जे एस के नाम से हमने उसको सेव किया है और JAVA को क्लोज कर देंगे, सेव कर देंगे इस फाइल को। और यहाँ पे आके करते हैं हम रिफ्रेश। तो जैसे ही हमने इसको रिफ्रेश किया तो पहले तो हमारा वेब पेज लोड हुआ, और फिर JavaScript लोड होगी। और JavaScript लोड हुई है, उसके बाद अगर हम यहाँ पे बटन पे अब क्लिक करते हैं तो आप देख रहे हो जो हमने कंडीशन दी थी स्क्रिप्ट में, वो स्क्रिप्ट अब प्ले हो रही है यहाँ पे। जैसे हमने स्क्रिप्ट पे क्लिक किया तो क्या हो गया हमारा, यहाँ पे बॉडी जो क्लास नेम है ब्लैक हो गया और बटन क्लास नेम वाइट हो गया। और पहले हमारी ये पोजीशन थी, अब फिर से अब क्लिक करते हैं तो फिर से पहले वाली पोजीशन में पहुंच जाएंगे। नहीं जा रहा वापस बाय डिफ़ॉल्ट, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट देखो हमारे पास स्पेलिंग मिस्टेक हो चुकी है। यहाँ पे हम आते हैं वापस से इधर करते हैं ब्लैक और सेव कर देंगे। अब फिर से वापस रिफ्रेश करते हैं इसको, रिफ्रेश करके इस बटन पे क्लिक करेंगे, देन ब्लैक हो गया। अब फिर से करेंगे तो हमारी जो बैकग्राउंड थी body white and button black, right, ये सही चल रहा है। अब मैं क्या करता हूँ, जो हमने जो स्क्रिप्ट लिखी है बॉडी के लास्ट में, यहाँ पे बॉडी के अंदर, इसको हम यहाँ से हटाते हैं। मैं करता हूँ यहाँ से इसको कट और इसको लगाते हैं ऊपर वापस से हेड के अंदर ही, इसके नीचे आ जाएंगे, यहाँ कर देंगे पेस्ट और नीचे से हमने इसको क्लोज, ये भी नहीं उठाया, इसको भी उठाते हैं कंट्रोल एक्स और इधर वापस कर देते हैं पेस्ट, सेव कर देंगे और वापस से हम इसको करते हैं रिफ्रेश। अब यहाँ पे क्लिक करते हैं, देखिए अब नहीं चल रहा। क्यों नहीं चल रहा? क्योंकि अब ये स्क्रिप्ट रन हो चुकी है। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कि स्क्रिप्ट को यदि हेड के अंदर लिखते हैं तो पहले स्क्रिप्ट रन होती है, उसके बाद हमारा पेज लोड होता है। तो स्क्रिप्ट हेड में लिखी है तो जैसे हमने इसको रिफ्रेश किया हमारी स्क्रिप्ट रन हो चुकी और फिर पेज लोड हुआ तो ये बाय डिफ़ॉल्ट ही रह गया। और जब हमने बॉडी के अंदर लिखा था तो पहले पेज लोड हुआ था और फिर स्क्रिप्ट रन हो रही थी, जिससे कि हम यहाँ पे उसको रन कर पा रहे थे। यहाँ तक समझ में आ गया। अब मैं समझाता हूँ विंडो डॉट ऑन लोड का। अब काम करेगा ऑन लोड का। उसके लिए हम वापस चलते हैं स्क्रिप्ट के अंदर और यहाँ ऊपर लास्ट में आ जाते हैं इधर। अब हमने स्क्रिप्ट को ऑन लोड करना है कि यदि हमने इसको हेड में लिखा है उसके बाद पहले तो हमारा पेज लोड हो फिर स्क्रिप्ट रन हो। तो यहाँ पे हम करेंगे अब window dot on load equal to function bracket start curly bracket start, और यहाँ पे जो हम फंक्शन देंगे तो इस ब्रैकेट जो करली ब्रैकेट क्लोज है इसको यहाँ से हटा देते हैं। तो फंक्शन के अंदर ये सारा जो हमने लिखा है स्क्रिप्ट के अंदर जितने वेरिएबल लिए और इसकी स्टेटमेंट लिए ये आ जाएगी इस फंक्शन के अंदर। और लास्ट में आके हम यहाँ पे कर देंगे क्लोज करली ब्रैकेट।
ठीक है, सेव कर देंगे। तो हमने एक फंक्शन और लिया है, ये कंप्लीट हमने फंक्शन बना दिया और इसको दे दिया हमने विंडो ऑन लोड के अंदर। इसको हमने सेव कर दिया। अब यहाँ पे करते हैं वापस रिफ्रेश, देन अब पहले पेज लोड हुआ और अब स्क्रिप्ट रन करेगी। हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, देन सेम टू सेम काम करेगा। तो ये काम होता है विंडो डॉट ऑन लोड इवेंट का। यदि हम स्क्रिप्ट को हेड के अंदर लिख रहे हैं और स्क्रिप्ट को बाद में रन कराना चाहते हैं, पहले पेज लोड करना चाहते हैं, तब हम यहाँ पे विंडोज़ ऑन लोड इवेंट का यूज़ करेंगे। आ गया समझ में?
आशा करूंगा वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार अच्छी अच्छी वीडियो देखते रहने के लिए हमारे साथ बने रहे। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा इसके बारे में कमेंट्स में बताएं। हमारे वीडियोस को अपने दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं हमारे चैनल पे तो हमें सब्सक्राइब भी जरूर कर लें।